हमारे सम्माने साथ ही शिवसेना के हमारे नेता और महराश्ट के मुख्य मंत्री श्री एकनाथ शिंदेजी से अग्रह करूँगा कि वो भी प्रस्ताव का नुमोधन करें भारत मता की चैत्रपती श्रीवाजी महराज की आज का ये आईतियासिक और स्वरनिम दीन है कि आज हमारे अधरनिय प्रधान मंतरी नरेंदर मुदी जी को एंडिय संसदिय दल के नेतापत पर राजनाथ सिंग जी ने जो प्रस्ताव रखा है हमारे बास अब ठाकरे जी के विचार वाली शिव सेना के पार्टी के तरफ से पूरा समर्तन देता हूँ और पिछले दस सालों में हमारे अधरनिय प्रधान मंतरी जी ने इस देश का विकास किया, इस देश को आगे बढ़ाया, इस देश का नाम पुरी दुनिया में रोशन करने का काम किया देश की अर्थ विवस्ता को मजबूत किया और एक हमारे देश को एक नहीं पैचान बनाने का जो सपना था, वो पूरा करने का काम किया है और इसलिए कितने भी विपक्ष वालों ने जब अभी हमारे नितिश कुमार जी ने कहा कि यहाँ वहाँ जो गए है, उनका क्या होने वाला है, उन्होंने कहा है और कितना भी जुटे नरेटिव, जुटी अफवाय फैला कर देश की जनता को गुम्रा करनी की कोशिश की लेकिन ये जुटे नरेटिव और जुटी अफवाय फैलाने वाले को देश की जनता ने नका रहा है और आदर्निय प्रदान मंत्री जी को स्विकारा है उसमें डिटेल में मैं नहीं जाओंगा लेकिन यहाँ पर हमारे सभी उपस्तित नेतागर है नड़ा जी है राजनाथ सिंग्जी है अमिद भाई है अमरे आधरनी अजित दादा जी है वहाँ अभी सभी महानुबो है एक सियम है वहाँ अमारे चंद्रा बाबू जी है नितिश कुमार जी है और सभी मान्यवर और सभी इस सदन में उपस्तित फिर से सांसद बने हैं उनका मैं तह दिल से स्वागत करता हूँ और अभिनंदन भी करता हूँ शिवस्यना के बारे में इतना है मैं कहूँगा कि यह शिवस्यना और भारते जन्ता पार्टी एक विचारधारा एक समान विचारधारा वाली पार्टी है बाएसर ठाकरे जी के नेतरूतों में हमारे जो गड़बंधन हुआ है ये गड़बंधन एक फेवी कोल का जोड़ है ये बिल्कुल तुटेगा नहीं और लोकसभा के चुनाओं में जो हमारे आधरन ये प्रदान मंतरी जी ने जो मेहनत की है, जो सभाय लिए है, जो उनकी जादू है वो जादू इस बार फिर लगातार तिसरी बार इस देशने देखी है और इसलिए उनको मैं तिसरी बार प्रदान मंतरी बनने के लिए शीवसेना पार्टी की और से, रिदई से मैं उनका स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ और शुब कामनाय देता हूँ और शिर्म इतना है कहूंगा उनके लिए मैं उन्हें चार पंक्तिया पेश करना चाहता हूँ आपकी इजादत से मैं उस माटी का उर्क्ष नहीं जिसको नदियों ने सीचा है बंजर माटी में पलकर मैं मुरुत्यू से जीवन खीचा है मैं पत्थर पर लिखी इबारत हूँ शिसे से कब तक तोड़ोगे मिटने वाला मैं नाम नहीं तुम मुझको कब तक रोकोगे और दस साल जो काम किया है उसके गवाब सब है और इसलिए लोगों ने विकास को महत्व दिया है और जो विपक्ष के लोग सिर्फ राजनिती करते थे उनको उनके घर पे बिटा दिया है और फिर एक बार तिसरी बार मोदी जी हैट्रिक करेंगे मैं उनका अभिनादन करता हूँ